बहुजन समाच पार्टे के प्रतियाशी रादे शाम पाल को भारी मतों से जिताने के लिए वाड की जनता ने अपना समर्थन देते हुए फुल माला पहना कर प्रतियाशी रादे शाम को हाड़िक शुक काम नाएं दी और कहा हमारा प्रतियाशी रादे शाम जी जैसा हो जो वाड में कारे कर सके वाड की जनता ने रादे शाम जी की जेजे कार लगाते हुए जोड़दार नारे लगाए और कहा हमें उम्मीद है रादे शाम जी को बोट देकर हम प्रतियाशी चुनने का आश्वाशन देते हैं अगर रादे शाम जी जीते तो हमें उम्मीद है कि हमारे बाट के रिए कुछ अच्छा करेंगे जो अभी तक नहीं हुआ। वे उम्मीद हम रादे शाम जी से करते हैं कि हमारे बाट को जीतने के बाद वे कारे जो नहीं हुआ वे करेंगे। पित्याशी रादे शाम जी ने सभी से अपिल की की छेतरवासी अपना बोट मुझे देकर विजय बनाएं मैं आपसे वादा करता हूँ जो कारे रुका है मैं उसे पूरा करूँगा जो सडको का छेतर में निर्मार नहीं हुआ वे मैं आपके आशिरवास से आपके सहयोग से और छेतर के लोगों के लिए आदी रात को तत पर खड़ा रहूँगा मैं सभी से अपिल करता हूँ कि मुझे अपना बोट देकर काम्याब बनाएं मैं सभी से हाथ जोड़कर अपिल करता हूँ उसे चुने जो आपका कारे कर सके अब क्या संदेश देगें आप करती है तो अपने चेतिक नहीं है क्या संदेश देना चांगे अब कि अधास में क्या कहना चांगे आप इसके लिए नालियों का विगास कराना कितने कम्याइश चेतर में अभी बाकी हैं अभी तक कोई कमी पूरी नियुक्त आप कैसे लेंगे इस कमी को पुरा है जनता से अप क्या पिर्दिश दे ना चांगे एड़िक अ बहुत दे बस तो करेंगे जन्ता की रख्षा करेंगे सफपा साथ देंगे वकट पर जन्ता की सेवा करेंगे तब दाली होगा जब जिटी की कि अगर आपका मेरा माम चरबसी क्या संदेश रहेगा अगर यह जो अमीदवार हमारे खड़े होई हैं अगर जीटे हैं जैसे सड़क जहां टिकी हुई हैं नाली नहीं है कूड़ा पड़ा रहता है इन सब की सपाई और सड़कों पर जहां देंगे और सभी हमारा साथ कर्मत इमानदार बड़ी आजमी है और हम यह समझते हैं कि जो भी परिशानी महले वालों को होगी किसी बात में नाली चौक हो रही है लाइट नहीं आ रही है और निकलने का राश्ता नहीं है तो यह सारी जो परिशानी है उसके दूर करेंगे महले के हैं जब भी चाएंगे जब भी इने बुला लेंगे ने तो बाहर के होते हैं एक बार मारके चकर उसके बाद देखते हैं नहीं कि क्या और महले में यह सोच पर हमने तरह को scholars सपोर्ट है और मैं रिटायर्ट प्रेंश्विल हूं और अधिश्कुमार चौहान मेरा ना कितना सेयोग आपका इन लोगों के साथ हैं पूरी पूरा साय होग है हमारा विकास कार्य को लेगे क्या कहने चाहिए यह कि विकास कार्य करेंगे पूरी उमीद है और यह से भी बढ साथे बढ़िया कार्य करेंगे कहीं भी इनके कार्य में हमें कोई संदिक्सा नहीं है